अगर आप बिना मेहनत के पूरे परिवार के लिए बहुत ही झटपट और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी टेस्टी खाना सोच रहे हैं तो एक बार आप ये पालक पुलाव मेरे तरीके से बना कर देखिए, पूरा परिवार उंगलियाँ चाट कर खाएगा और ख़ुद को रोक नहीं पाएगा। उससे पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो बस इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप कोई भी चावल ले लीजिए। मेरे पास ये छोटा वाला चावल है, मैं दो से तीन परसेंट के हिसाब से एक कप चावल लिया और इसमें पानी डाल के इसको अच्छे से वॉश करना है। आप इसकी जगह बासमती राइस भी ले सकते हैं। वॉश करके मैंने अच्छे से दूसरा पानी डाल दिया था और ट्वेंटी मिनट के इसको सोक करने के लिए छोड़ देना है। अब मैंने पालक ले लिया था, अच्छे से इसको वॉश कर कर ऐसे फाइनली चॉप कर लिया है। एक बोल पालक लिया है। तो अब हमें क्या करना है, ग्राइंडिंग जार में पूरी पालक को पहले डालना है और इसको अच्छे से हमें ग्राइंड करना है। लेकिन ये जो पालक ग्राइंड करना है ना, इसके साथ आप इसको मिक्स करिए। जैसे यहाँ पे लहसुन ले ली है मैंने चार से पाँच, मिर्च आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद एक इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, इन सबको इसमें डाल दीजिए। और बस पालक में थोड़ा सा नमक, साथ में थोड़ा सा शक्कर डालिए, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। थोड़ा सा यहाँ पे गरम मसाला और बस पालक में पानी होता है, इसको बढ़िया सा ग्राइंड कर लीजिए। पर अगर नहीं पिस रहा हो तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए बढ़िया सा ग्रीन प्योरे तो बन गया है। अब बस इसको झटपट बना लेते हैं बहुत ही इंस्टेंट तरीके से। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच घी ले लिया है। घी में बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे काजू को अच्छे से फ्राई करना है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, पर काजू में इतना ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। कोई भी आप पुलाव बनाइए तो काजू ज़रूर ऐड करें। तो बस इसको निकाल लेते हैं। अब हमें इसमें इसी घी में डालना है एक तेज़ पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन ब्लैक पेपर और दो से तीन लौंग मतलब क्लोव्स, और एक चम्मच जीरा। सबको अच्छे से भुनेंगे जैसे बढ़िया सा इसमें अरोमा आ जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया था और इसको ऐसा मोटा मोटा रफली चॉप कर लिया है। आप इसको लॉन्ग स्लिट में भी करके डाल सकते हैं। अब प्याज को आपको अच्छे से पहले हल्का ट्रांसपेरेंट होने तक भून लेना है। ये देखिए, और ये है एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, वो भी मेरा घर का बना हुआ है, वो डाल देंगे। आप ऐसे अलग से गार्लिक और जिंजर भी चॉप करके डाल सकते हैं। इसको अच्छे से इसके साथ भून लेंगे। अच्छा सा कच्चापन जब चला जाएगा ना, तो ये जो ग्रीन प्योरे बना के रखा है पालक का, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट वाला, इसको डालेंगे और अच्छे से पहले मिक्स करना है।
मिक्स करने के बाद साथ में हम इसमें थोड़े स्पाइसेस ऐड करेंगे, जैसे हल्दी पाउडर छोटी टीस्पून और नमक। नमक आप ध्यान से रख डालें, जहाँ जहाँ भी ऐड कर रहे हैं तो अब हिसाब से कम करके ही डालें। इसको चलाएंगे और ढक कर बढ़िया सा हमें इसको लो फ्लेम में पकाना है। और अभी आप देखिए इसका कलर कितना बढ़िया चेंज हो गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। तो अब हमें इसको बहुत ही हेल्दी तरीके से बना रहे हैं, तो कुछ वेजीज लेंगे, जैसे मैंने यहाँ टमाटर ले लिया है, साथ में मैंने यहाँ फूल गोभी रखी थी वो ले लिया है, सारा एक ही कटोरी लिया है। उसके बाद आधा कटोरी ऐसे लॉन्ग स्लिट में मैंने कैरेट यानी गाजर को चॉप किया वो लेना है। इसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। आपके पास जो भी वेजीज हो वो ले सकते हैं, मटर, कॉर्न, इसको ढक के हम अच्छे से सॉफ्ट होने देते हैं। और अभी ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया, बहुत ज़्यादा मैशी नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा सॉफ्ट होना चाहिए। अब ये हमारा कम से कम आधे घंटे हो गए थे, 20 से 25 मिनट। चावल को डालकर हमें इसमें सवा कप पानी डालना है, मतलब कटोरी, जिस कटोरी से चावल लिया था ना उसी कटोरी से एक कटोरी और आधा कटोरी पानी डालना है। उसको अच्छे से मिलाना है, मतलब डेढ़ कटोरी पानी मैंने एक कटोरी चावल के हिसाब से डाला है, उसी कटोरी से इसको मिक्स करेंगे और लो मीडियम फ्लेम में आपको इसको पकाना है। तो छः से सात मिनट आपको इसको पकाना है मीडियम फ्लेम में। ये देखिए, इसको चला दीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही पका रहे हैं ना, तो बस आधा तो ये कुक हो चुका है ऐसे ही। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ना इसको डालना है धनिया की पत्ती, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इसको ढक देंगे। ढकने के बाद तीन से चार मिनट लो फ्लेम में पकाया है, ये देखिए। और आप दो से तीन मिनट बाद चेक करेंगे ना तो बिल्कुल बढ़िया सा राइस पक गया है। बिल्कुल मैशी नहीं करना है, बिल्कुल इस स्टेज तक लाना है। काजू डालना है और बस इसको मिक्स करना है। आपका गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ग्रीन पालक पुलाव बनके रेडी है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। गर्मा गर्म आप अपनी मनपसंद की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, रायते के साथ सर्व कर सकते हैं, दही के रायते के साथ। तो मैंने इसको आज अमरूद की चटनी के साथ सर्व किया है। अमरूद की चटनी विंटर के लिए बहुत ही हेल्दी होती है और इस पुलाव के साथ बहुत ही हेल्दी कॉम्बिनेशन है, तो इसको ज़रूर ट्राई करें। साथ में मैंने एक रायता भी बनाया है, तो रायते की रेसिपी ऑलरेडी पहले से अपलोडेड है चैनल में, तो आप देख सकते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करें। तब तक के लिए bye, thanks for watching my video.